नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। आज जो सबसे बड़ी खबर थी वो manish sisodia जी वाला सीबीआई रेड है, उस पर हम लोग एक चर्चा शाम को कर ही चुके हैं। लेकिन थोड़ा इसके पीछे आपको ये भी धीरे धीरे इलेक्शन आता जाएगा और जिस तरह की मनोस्थिति में BJP है और जो उसकी वर्किंग स्टाइल है, जायज़ नाजायज़ कैसे भी इलेक्शन जीतना है, इलेक्शन हार भी गए तो कैसे सरकार बनानी है, उसको थोड़ा समझना होगा। और ये रेड और ये सब क्यों बढ़ गए, क्योंकि एक तो प्रधानमंत्री जी ने लाल किले के उससे बोली दिया है, वो तो इन्होंने पब्लिकली अनाउंस कर दिया है कि अब इस तरह के लोगों के पीछे और क्या। अब वो इस तरह के लोग केवल विपक्षी पार्टियों में हैं, BJP में कोई इस तरह का नहीं है। मैं थोड़ा आज आपसे आंकड़ों को लेके बात कर रहा हूँ। आंकड़ों को लेके इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि तब आपको थोड़ा क्लैरिटी ये आएगी कि कहाँ कहाँ किस जगह क्यों इतना दबाव बन रहा है। कुछ स्टेट में आप सुन ही नहीं रहे होंगे कि उस स्टेट में कोई छापामारी हो रही है या कोई सीबीआई भेजा जा रहा है, ED. कुछ ही एक, एक ही स्टेट ऐसी हैं जहां पे बहुत कस के सीबीआई, ED ये सब बहुत एक्टिव हो गए हैं। तो पहले तो आपको जो मैं मेरी जो पहली स्लाइड है उसको समझ लीजिए, उसमें एक ग्रुप ए है और एक ग्रुप बी है। दो तरह के उसमें इन राज्यों को बांटा है। ग्रुप ए में चार राज्य हैं। ये चार राज्य वो हैं जो लार्जेस्ट एमपी जहां से आते हैं, सबसे ज़्यादा एमपी जहां से आते हैं, जो लार्जेस्ट चार हैं। उत्तर प्रदेश से 80, Maharashtra से 48, West Bengal से 42, बिहार से 40, ये सब मिलके 210। और इसमें से BJP के जो कहाँ से 2019 में जीत के आई थी, कितने लोग कहाँ से जीत के आए थे, तो वो एक देखिए आप, यूपी में 62, Maharashtra में 23, West Bengal में 18, बिहार में 17। मैं इसमें एनडीए की फिगर्स भी आपको इसलिए दे रहा हूँ just to have some idea, but otherwise हम लोग बात केवल BJP की कर रहे हैं। तो 210 में 120 डायरेक्टली BJP जीती थी। मैं उनके जो सहयोगी पार्टनर थे, चाहे शिवसेना उस समय रही हो या जेडीयू रही हो, इन लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अब वो साथ नहीं है, लेकिन मैं इन लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ। दूसरी जो ग्रुप बी है, ये वो नौ राज्य हैं जहां से BJP ने, जिसको कहते हैं ना कि बिल्कुल एक तरफा झाड़ू लगा दी थी। ये वो राज्य हैं जहां पे BJP ने या तो क्लीन स्वीप किया था, या अगर क्लीन स्वीप नहीं किया था तो एक या दो से ज़्यादा सीट ऑपोजिशन को नहीं मिली थी, विपक्ष की किसी भी पार्टी को। मैं एक एक करके बता रहा हूं। देखिए, सबसे पहले दिल्ली सात में सात, गुजरात छब्बीस में छब्बीस, हरियाणा दस में दस, हिमाचल प्रदेश चार में चार, राजस्थान पच्चीस में चौबीस है, लेकिन वो एक इनके बेनीवाल जी इनके साथ ही लड़े थे तो वो टेक्निकली इनका ही कहा, लेकिन मतलब वैसे पच्चीस में चौबीस, और उत्तराखंड पाँच में पाँच। इसके अलावा ये तो छह स्टेट हो गई। तीन स्टेट ऐसी थी जहां पे ऑपोजिशन कुछ बहुत खास नहीं कर पाया था। झारखंड चौदह सीट में ग्यारह, एक इनके सहयोगी पार्टनर की थी, वो मैंने दे दिया है आपको, टेबल में दिख जाएगा एनडीए। कर्नाटक में अट्ठाईस में पच्चीस, एक सहयोगी को इनके। मध्य प्रदेश में ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी एट। तो ये ये आपको दिख रहा है कि यहाँ पे किस तरह से एक तरफा ये जीते थे। अब ग्रुप बी को अगर आप टोटल करिए तो ग्रुप बी में टोटल 148 सीट्स हैं। ग्रुप ए में 210 सीट्स टोटल, यहाँ 148 सीट्स टोटल। BJP को ग्रुप ए में 120 सीट मिली थी, यहाँ BJP को 148 में 141 सीट्स मिली हैं। BJP का कोर एरिया है, मतलब यहीं से BJP सरकार बनाएगी और जो भी करेगी। तो ये टोटल हो गई 358 सीट्स। इस 358 सीट्स में BJP 261 सीट यहाँ से जीत रही है। ये फिगर मैं आपसे इसलिए शेयर कर ले रहा हूँ क्योंकि इस 261 के अलावा, इस 358 के अलावा जो बाकी करीब एक सौ पचासी या जो भी सीटें होती हैं उसमें अगर आप देखिएगा तो BJP करीब चालीस बयालीस सीट जीती है, लेस देन 25%, लेस देन 25%। तो ये ये कोर एरिया। तो हम लोग आज जब बात आपसे करेंगे समझने की दृष्टि से तो इन तेरह स्टेट की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि बाकी एक सीट कहीं से, दो सीट कहीं से, मैंने उन स्टेट्स को नहीं लिया है जिसमें चार से कम सीट हैं, और लेकिन BJP ने जैसे एक में एक, दो में दो, इस तरह की कुछ स्टेट्स हैं, मैंने उनको नहीं लिया है इस काउंटिंग में, मैंने इन तेरह ही स्टेट को लिया है। अब जरा इस तेरह स्टेट का मिजाज समझ लीजिए। ये एक दूसरी टेबल है। मिजाज ये है, मैंने सबसे पहले आपको बताया कि total number of seats, Lok Sabha में BJP की कितनी सीट थी 2019 के इलेक्शन में। फिर तीसरे कॉलम में मैंने बताया कि विधानसभा का इलेक्शन कब हुआ था, विधानसभा की कुल सीट चौथे कॉलम में और पांचवें कॉलम में BJP की कितनी सीट है। मैं अपनी बात कह पा रहा हूं, पहली सीट टोटल सीट ऑफ 2019 के इलेक्शन को मद्दे, लोकसभा इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए टोटल सीट कितनी सीट BJP को मिली, उसके बाद विधानसभा का जो भी लास्ट इलेक्शन हुआ है वो इलेक्शन, टोटल सीट्स ऑफ विधानसभा, उसमें से BJP की कितनी, और लास्ट कॉलम जो आप देख रहे हैं वहां पे इस समय किसकी सरकार है। तो आप एक एक करके चलते हैं। यूपी दो, 2022 में इलेक्शन हुआ, BJP की रूलिंग सरकार। Maharashtra 2019 में इलेक्शन हुआ, कोलिएशन गवर्नमेंट है BJP की भागीदारी के साथ। West Bengal 2021 में इलेक्शन हुआ, अब ये BJP मेन opposition पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस की सरकार। बिहार में 2020 में इलेक्शन हुआ, अपोजिशन में बैठी हुई है BJP सरकार, मतलब सरकार इनकी नहीं है। अब आ जाइए दिल्ली। दिल्ली में जहां पे सात में सात सीटें जीती थी, सत्तर में आठ सीट हैं केवल विधानसभा में और अपोजिशन में है आम आदमी पार्टी की सरकार। गुजरात में 182 में 99, जहां पे 26 में 26 सीट जीती थी विधानसभा में जब 2017 में हुआ था तो 182 में 99, उसके बाद लोकसभा का इलेक्शन हुआ था यहाँ पे। मैंने इसीलिए ईयर भी आपको दे दिया है। हरियाणा में 2019 में इलेक्शन 90 में 40, कोलिएशन सरकार है। हिमाचल प्रदेश में 2017 में इलेक्शन हुआ, 68 में 44, स्वीपिंग मेजॉरिटी, रूलिंग पार्टी है। झारखंड में 2019 में इलेक्शन हुआ, 81 में 25, ऑपोजिशन में है। कर्नाटका में 2018 में इलेक्शन हुआ, 224 में 104 तोड़ फोड़ करके इस समय रूलिंग है, लेकिन तोड़ फोड़ के साथ, मतलब इसको तोड़ो उसको तोड़ो, यहाँ करो वहाँ करो, ये सब करके पहले सरकार इनकी नहीं थी, तोड़ फोड़ करके सरकार बनी है। मध्य प्रदेश 2018 में इलेक्शन हुआ, 230 में से 109 सीट हैं, लेकिन तोड़ फोड़ करके सरकार बनी है। इनकी सरकार नहीं थी, पहले कांग्रेस की सरकार थी, फिर उसको तोड़ के इन्होंने, अब वो जो तोड़ने के जो होते हैं वो अलग अस्त्र शस्त्र उसमें जो प्रयोग किए जाते हैं वो उसकी अभी बात नहीं कर रहे हैं। राजस्थान 2018 में इलेक्शन हुआ, 200 में 73 सीटें, ऑपोजिशन में बैठे हुए हैं, कोशिश की थी तोड़फोड़ की लेकिन नहीं सफल हुए। उत्तराखंड 2022 में अभी इलेक्शन हुआ, 70 में 47 रूलिंग गवर्नमेंट है। अब ये जब मैंने आपको बता दिया तो इसमें दो तीन चीजें मैं आपके साथ और शेयर करूंगा, तब आपको ये रीड कैसे किया जाए ये समझने की होगा। BJP इन 13 जगहों में, इन 13 में से 6 जगह रूलिंग है, वो बिना कोलिशन के BJP की एब्सोल्यूट वो मेजॉरिटी है और वो सरकार बनाई और वो रूल कर रही है। इन 13 में से 6, दो जगह पे वो तोड़ फोड़ करके, इन दो जगह पे भी वही रूलिंग है लेकिन तोड़ फोड़ करके सरकार बनी है। ये कोई क्लियर कट नहीं था कि आपकी सरकार हो गई थी, ठीक है। इन छह में से छह में से दो जगह तोड़ फोड़ करके बनी थी, चार जगह अभी, मतलब छह जगह रूलिंग है जिसमें से दो जगह तोड़ फोड़ वाली है। इस तेरह में BJP दो जगह कोलिएशन है, तो छह जगह रूलिंग, दो जगह कोलिएशन, आठ जगह। अब बचे पांच जगह। पांच जगह BJP ऑपोजिशन में है, दूसरी पार्टी की सरकार है जो BJP की विपक्षी पार्टी है, सहयोगी पार्टी नहीं है। अब जरा इसको भी इसको भी आप अगर रीड करिएगा तो आपको थोड़ा समझना और आसान हो जाएगा। जैसे मैं क्यों ये बोल रहा हूं कि यहाँ पे जहां पे क्लियर ऑपोजिशन की सरकार है वो कौन कौन सी है? West Bengal में तृणमूल कांग्रेस, बिहार में जेडीयू आरजेडी कांग्रेस कंबाइन, दिल्ली में आम आदमी पार्टी, झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की सरकार, राजस्थान में कांग्रेस की सरकार। ये पांच जगह इन लोगों की आ, सरकारें हैं। अब जो मैं आपसे अब शेयर करने वाला हूं, इन तेरह जगह में से पांच स्टेट ऐसे हैं जहां पे पहले विधानसभा के इलेक्शंस होंगे और उसके बाद लोकसभा होगा, और वो इंपॉर्टेंट स्टेट हैं। इन पांच स्टेट जहां पे पहले होंगे वो हैं गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश और राजस्थान। एक चीज और याद रखिएगा, इन पांच प्रदेश जहां पे पहले विधानसभा होने और फिर लोकसभा होने हैं, इसमें से चार जगह BJP की सरकार है और उन चार जगह में वो दो स्टेट भी हैं जहां तोड़ फोड़ करके सरकार बनाई थी, इनको इनिशियली मेजॉरिटी नहीं मिली थी, कर्नाटका और मध्य प्रदेश। इसमें से केवल एक जगह कांग्रेस की सरकार है, राजस्थान। अब ये ये इंपॉर्टेंट इलेक्शंस क्यों होते जा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे इस इलेक्शन के, विधानसभा के इलेक्शन के नतीजों पे भी लोग ये कहते हैं नहीं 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 वो दो तरह से वोट देते हैं और विधानसभा में अलग तरह से देंगे, लोकसभा में अलग तरह से देंगे।
मेरे ख्याल में वो धीरे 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 वो वो चीज़ें कम होती जाएंगी, वो बढ़ेंगी नहीं। क्योंकि अगर एंटी इनकम्बेंसी है तो उसके उसके फ़ायदे भी हैं, मतलब अगर सेंटर से है लोग गुस्सा तो उसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। मैं अभी उसमें नहीं जा रहा हूँ क्योंकि अब ये चार, अच्छा एक चीज़ मैं मैंने जिस वजह से कहा कि कहाँ कहाँ इलेक्शन होने और कहाँ पांच जगह विपक्ष की सरकारें हैं, लोकसभा इलेक्शन में एक बहुत अहम रोल अब हो गया है, पहले नहीं था। अब जो इंस्टीट्यूशंस हमारे हैं वो बहुत अहम रोल करने लगे हैं। जैसे इलेक्शन कमीशन कहीं कहीं आंख बंद कर लेता है, तो कहाँ आंख बंद करनी कहाँ नहीं करनी इंपॉर्टेंट है। West Bengal में अगर ममता बनर्जी की वहाँ सरकार नहीं होती तो जिस तरह से वहाँ इलेक्शन लड़ना चाह रही थी BJP, बहुत मुश्किल होता टीएमसी को जीतना। तो मेरा सिर्फ ये कहना है कि जो पांच स्टेट जहाँ पे ये इनकी सरकारें नहीं हैं वहाँ पे सरकार दूसरे की है, तो स्टेट मशीनरी का उस तरह का दुरुपयोग करना आसान नहीं होगा। कोशिश करेंगे सीबीआई, ED, फीडी ये सब शुरू होगा, लेकिन स्टेट मशीनरी जो है वो आपके डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं रहेगी, तो वो एक थोड़ी सी आपको दिक्कत होगी। अब मैं आपसे एक और चीज़ शेयर इसलिए कर लूँ कि आप वो समझ लीजिए क्या है। एक नए तरह से भी इसको इसलिए आपको देखना ज़रूरी है क्योंकि अभी ये हो गया, नीतीश कुमार जी जैसे ही अभी छोड़ के आए और आरजेडी के साथ उन्होंने सरकार बनाई, अब ये हो गया यही प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट और इन्हीं को वो किया जाएगा, सब लोग इन्हीं को, एक ये एक जनरल नैरेटिव बन रहा है। ममता बनर्जी जी शांत हैं, उन्होंने इसके बारे में कुछ नहीं बोला कि ये होंगे कि नहीं होंगे, लेकिन एक नैरेटिव ये बनाया जा रहा है। कुछ चीज़ें जरा, कुछ चीज़ें नेचर होती हैं। अगर मुझसे कोई कहे कि यहाँ से आप दौड़ के सौ किलोमीटर चले जाइए और दो दिन के अंदर चले जाइए या एक दिन, मैं नहीं जा सकता हूँ, मेरी अपनी सीमाएं हैं। तो उसी तरह से कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कहे कोई कुछ भी, लेकिन उसको भी आपको अपना जो ओवरऑल असेसमेंट करेंगे तो उसको ध्यान में रखना होगा। इन तेरह जगह में ये ध्यान कर लीजिए कि इन तेरह जगह जहां की मैं बात कर रहा हूं, इन तेरह स्टेट में कांग्रेस या तो सरकार चला रही है या कोलिएशन पार्टनर है या प्रमुख विपक्षी है। मैं बार बार कह रहा हूं प्रमुख विपक्षी है। 2019 के इलेक्शन में पहले नंबर पे जहां BJP थी, इन जगहों पे मतलब या तो कांग्रेस पहले नंबर पे थी या दूसरे नंबर पे थी। यहां पे कोई ऑपोजिशन की और पार्टी नहीं थी इन दस राज्यों में। मैं नाम ले रहा हूं, दिल्ली, दिल्ली के 2019 इलेक्शन में आपको सुन के Aam Aadmi Party was not the second party in in terms of vote, मैं बोल रहा हूं वोट परसेंटेज, साथ में साथ BJP जीती थी, लेकिन second largest party, second in terms of vote Congress थी। गुजरात कांग्रेस, हरियाणा कांग्रेस, हिमाचल कांग्रेस, झारखंड कांग्रेस, कर्नाटका कांग्रेस, मध्य प्रदेश कांग्रेस। कांग्रेस तो वहां जीती थी, फिर बाद में कर्नाटका और कांग्रेस तो यहाँ इनकी सरकारें थी, बाद में तोड़फोड़ हुई। Maharashtra कांग्रेस, राजस्थान कांग्रेस, उत्तराखंड कांग्रेस, बिहार कांग्रेस। और ये जब मैं बोल रहा हूं तो इसको एक चीज और समझ लीजिएगा, ये मैं क्यों कह रहा हूं। लोकसभा इलेक्शन की बात बार बार कह रहा हूं मैं। Maharashtra और बिहार में शिवसेना 2009 में एज एनडीए पार्टनर BJP के साथ लड़ी थी और बिहार में JDU as NDA partner BJP के साथ लड़ा था। तो उसके मतलब इन जो एनडीए के ऑपोजिशन में, ये तो ऑपोजिशन बोले जाएंगे, जो सबसे बड़ी पार्टी थी इन टर्म्स ऑफ वोट वो कांग्रेस थी इन दोनों जगहों पे। अब ये केवल केवल दो जगह, ग्यारह जगह ये थी, माफ कीजिएगा दस नहीं ग्यारह जगह कांग्रेस थी, केवल दो जगह ऐसी हैं जहां पे कांग्रेस के या तो फर्स्ट या सेकंड में नहीं रही है, उत्तर प्रदेश और West Bengal. उत्तर प्रदेश में बहुत ख़राब, शायद चौथे पांचवें छठे नंबर जो भी हो उस पर थी, West Bengal में भी बहुत ख़राब प्रदर्शन। अब आप जरा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये मैं कुछ फिगर्स आपको इसलिए दे रहा हूँ ना कि जैसे पॉलिटिक्स में, अच्छा मैं कोई, कई लोगों को लगता है कि नहीं नहीं आप उनका, मैं ग्राउंड रियलिटी बताने की कोशिश कर रहा हूँ। होगा क्या, कौन किसके साथ सरकार बनाएगा, नीतीश जी को दो दिन पहले तक कोई सोच सकता था कि वो छोड़ के इधर आ जाएंगे, ये ये थोड़ा मुश्किल वो है, इसको तो मतलब ये ये प्रेडिक्ट करना, ये ये फोरकास्ट करना तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। मैं संभावनाओं की बात कर रहा हूँ, ग्राउंड रियलिटी की। मैं सिर्फ एक दो चीज़ें आपको याद दिला दूँ। 1977 जिसको मैं कहा जाता है इंदिरा गांधी की तानाशाही और उसके खिलाफ पूरा देश खड़ा हो गया था, तब 542 में जनता पार्टी को 260 सीटें मिली थी। ऑन their own उनके पास मेजॉरिटी नहीं थी, और कांग्रेस को 198 सीट्स मिली थी, याद रखिएगा। दूसरा एक और चीज़ याद दिलाता हूँ, 1989 राजा नहीं फकीर है देश की तकदीर है, वीपी सिंह को जब पूरा देश खड़ा हो गया था भ्रष्टाचार के अगेंस्ट, बोफोर्स के अगेंस्ट, 1989 में जनता दल को 143 सीट्स मिली थी, कांग्रेस को 197। याद में इसलिए दिला रहा हूं कि कांग्रेस सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी, सरकार जनता दल की बनाई थी। और आज भी कहीं आप जनरल हिस्ट्री देखिए, पॉलिटिकल हिस्ट्री, तो लोगों को होगा कि वीपी सिंह को जबरदस्त उससे जीते और ये हुए। ग्राउंड पे जो नंबर्स थे वो कुछ और कहते थे, सरकार वीपी सिंह ने बनाई थी वो है। तो मतलब ये एक ध्यान रखने वाली चीज़ है। अब जहां पे मैं जिस वजह से कह रहा था कि सीबीआई ये और जो जो बेचैनी और कहां कौन रास्ता रोक रहा है, आज BJP का रास्ता कौन इन तेरह प्रदेशों में कौन कौन रोक रहा है। सबसे पहले बात कर लें कांग्रेस, कांग्रेस रास्ता रोक रही है। अब उन्होंने क्या किया, शुरू में उन्होंने पी चिदम्बरम को जेल में डाला, वो शिव कुमार को कर्नाटका में जेल में डाला, मतलब ये सब कोशिश की। और रॉबर्ट वाड्रा को बुलाते रहे दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा इलेक्शन के समय ही। लेकिन अब उनको लगा कि नहीं, ये सब करके सोनिया गांधी और राहुल गांधी को बुलाओ और उनसे बात करो और एक परसेप्शन ये फैलाओ कि जैसे होता क्या है ना, मेरे भाई पॉलिटिक्स में थे और वो उस समय की पॉलिटिक्स में जब हिंदी एजिटेशन चलता था, समाजवादी थे, जेल जाना बहुत कॉमन चीज़ थी और उस समय कुछ भी आंदोलन होता था लोग जेल चले जाते थे और हर दो चार महीने पे पुलिस आती थी आपके घर पे उनको ढूंढते हुए। जो जनरल हमारा, जिसको हम मोहल्ला उस समय बोलते थे, तो मोहल्ला नहीं होता है, तो अच्छा यहाँ पुलिस आई थी। अब जब पुलिस आई थी, ये अपने में ही बहुत वो चीज़ थी कि अगर पुलिस आई थी तो ज़रूर कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी। उसी तरह से अगर आपको बार बार हम जांच करने के लिए कोई बुला रहा है तो एक परसेप्शन ये भेजने की कोशिश की जाती है, कुछ तो होगा ही यार, ऐसे थोड़े ही है, ऐसे थोड़े ही ED बुलाते हैं। ये बार बार इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जा रही है। जांच पूरी कहीं नहीं करेंगे, सजा किसी को नहीं देंगे, लेकिन बुलाते रहेंगे जिससे एक ये परसेप्शन हो। तो ये तो कांग्रेस का हुआ। दूसरा अगर मत वो चलें तो एनसीपी, राष्ट्रवादी कांग्रेस, सबसे मतलब वो कहीं बीच में खड़े हुए हैं। अगर वो Maharashtra में नहीं होते तो आज से दो साल पहले एक बार सरकार भी नहीं बनी होती, एमवीए भी नहीं आता आया होता। उसके तीन, दो मंत्री और एक उनके प्रमुख जो करता धरता हैं, दो लोग उस उनके, दो या तीन लोग जेल में हैं। शिवसेना जेल में है, उनके जो प्रमुख जो मतलब जिनकी पे ही सारी वो बातचीत करते थे, प्रमुख होते, जेल में है। आम आदमी पार्टी सत्येंद्र जैन जेल, जेल में है, manish sisodia के घर वो किया गया कि इनको जैसे एक तो ना, एक तो परसेप्शन करो लोगों में खराब मैसेज है, कुछ तो हुआ ही होगा, अरे यार देखने में manish sisodia बहुत ठीक लगते थे, वो अच्छा स्कूल, लेकिन होगा ज़रूर कुछ ना कुछ। एक हमारे यहाँ हमारी भी एक, एक मानसिकता है ना ये, हम नोटबंदी में इसलिए खुश हो रहे थे कि फलाना नेता को ज़्यादा तकलीफ हुई, हमें थोड़ी तकलीफ हुई, क्या हमारी ये मानसिकता है। तो उसी तरह से ये जो रेट का वो है, टीएमसी पार्थ चटर्जी हैं ही, उनके भतीजे के ऊपर मतलब कुछ ना कुछ उनको इंगेज रखो। आरजेडी जैसा कहा जा रहा है कि अगले दो तीन दिन के अंदर तेज प्रताप या किसी ना किसी को ये सेंट्रल मतलब कोई ना कोई एजेंसी उठाएगी ज़रूर, सिर्फ ये करने के लिए कि क्या है क्या नहीं है। जेडीयू जो इनके रास्ते में खड़ा है, यूपी में मायावती जी तो इनके साथ हैं तो इसलिए कोई बहुत दिक्कत नहीं है, ऑफिशियली नहीं बोलती हैं कि हम साथ हैं, लेकिन जिस तरह की वार्तालाप और उनके स्टेटमेंट आते रहते हैं। अखिलेश यादव आज की तारीख में वो किसके साथ हैं कहना मुश्किल है, उनको खड़े होना पड़ता है ऑपोजिशन के साथ क्योंकि उनका जो कोर वोटर है वो एंटी BJP है इसलिए, लेकिन वो जहाँ तक मौका मिलता है अकोमोडेट करने की कोशिश करते हैं, सबको खुश करने की कोशिश करते हैं। उसी तरह से जेएमएम की भी मुश्किल है, लेकिन जेएमएम है वहाँ पे। और मैं ये सारे, ये मैंने आपको सारा एक जो जो ओवरऑल पिक्चर ये बताने की कोशिश की, इसी इस सीरीज़ को कभी-कभी हम लोग हफ्ते में एक दिन या पंद्रह दिन में एक दिन आपसे नंबर्स में बात करेंगे, क्योंकि नंबर्स में BJP कहीं ना कहीं परेशानी में है कि अगर इस 358 सीट में 261 सीट को रिपीट नहीं करती है तो उनकी वो सीटें, आज क्या तमिलनाडु से कोई उनकी 39 सीट में से क्या 38 ले आएंगे ये, वो सीटों में कोई ज़्यादा इजाफा होने वाला नहीं। केरल में कहीं इजाफा नहीं होगा, तमिलनाडु में इजाफा नहीं होगा, तेलंगाना में, में जितनी थी आठ, चार या आठ है वो इजाफा नहीं होगा, आंध्र प्रदेश में इजाफा नहीं होगा। कोई ऐसी से आपको जगह नहीं दिख रही है जो जहाँ जहाँ इन्होंने बहुत अच्छा किया है वहाँ ज़रूर इनके लिए मुश्किल हो सकती है, क्योंकि राजस्थान में सरकार कांग्रेस की, इनको 25 में 24, 25 में 25 सीट मिल रही है, तो ये देखने वाली बात होगी, ये भी एक रिसर्च का विषय होगा कि जब लोकसभा इलेक्शन आता है तो उस इस दौरान क्या अशोक गहलोत कुछ कर पाएंगे, तो ये एक वो है, आगे इस पर चर्चा जारी रहेगी। लेकिन जो भी ED ED की रेड हो रही है वो कहीं ना कहीं ये नंबर्स उसमें प्ले कर रहे हैं कि कौन ऑपोजिशन कहाँ इनको रोकने की कोशिश कर रहा है। Thank you so much, धन्यवाद।